नमस्का दोस्तों मैं रवी आपका फिर से स्वाइब करता हूँ अपने चैनल रवी टैक स्टूडियो पर तो दोस्तों आज एक सेंसेशनल न्यूस चल रही है कि किसी औरत ने फरस्ट इवेबी को डिलिवर किया है तो दोस्तों यह टाम इवेबी डाट मिंस इंटरनेट सुन रहे थे ईपे रूपे डाइट डिज्टल करेंसी यह गौए और बहुत सारी चीजह अब तो अब मार्केट में आगए सारी डिज्टल करेंसी का जमाना को नियुक्त जमाना आ गया है इसको सबसे जादा जो प्रोंुसन मिला है वो लास्ट टू यह मिला है जब से यह कोविट पैंडेमिक वर्ल्ड वाइड स्टार्ट हुआ और हम सारे अभी डिजिटल ट्रांजेक्शन कर रहे हैं और सारे चीज़े डिजिटल करें एवन टीचिंग भी कर रहे हैं वो भी ऑनलाइन जा रही है इस्टडी भी कर रहे है हैं वो भी डिजिटल फॉर्म में कर रहे हैं अगर हमें मेटेंग भी करनी है वो भी डिजिटल हो रही है सारे चारे डिजिटल हो रही है क्या कोई डिजिटल बच्चा भी पैदा कर सकता है जी हां आप करेक्ट सुन रहे हो डिजिटल बच्चा और इंडिया मिस वर्ल्ड क पहला ईवेवी डिलीवर भी हो सुका है और वो वो पार्टिकली ऐसा कारणामा UK में हुआ है UK की एक 33 साल की महला ने दावा किया है कि उसने पहले ईवेवी को डिलीवर किया है अब कुश्चन आता है कि ईवेवी कैसे होगा मतलब कैसे हम डिजिटली बच्चे को पैदा कर सकते हैं यह सब सोड़ा कुश्चन है तो भाई एक रिपोर्ट शपी थी यूके में डिली स्टार रिपोर्ट के अकॉर्डिंग यूके की एक 33 साल की महला स्टेफनी टेलर ने जिसका कि तलाक हो गया है अपने हज्वेंट से उसने पहला इवेवी डिलिवर किया है तो उनके आल लेडी पहले हज्वेंट से एक बच्चा है जो कि 5 यह का है 5 यह ओल्ड सन वो उसके लिए वो दुवारा से रिलेशंसिप में पढ़ना नहीं चाहते थी कि उनका अपने हज्वेंट से हो गया है तलाक तो उनके माइंड में एकदम से आइडिया आया क्यों ना हम इवेवी करें इतना बहिंकर आइडिया एक्चुली नॉर्मल प्यूपल के माइंड में आ नहीं सकता कि हम सोच नहीं सकते कि इवेवी भी होता है तो उस लीडी के माइंड में एकदम से विचार आया वाइक कांट आई वी बिकेम सेल पिगनेंट अब सेल पिगनेंट भाई एस नैच्रल वे में हम सोचते हैं उसके लिए भाई एक मेल और फीमिल का होना जरूरी ह जो कि एक टैडिशनल वे है इस कंसीव करने के लिए बच्छे पैदा करने के लिए जो कि साइंस भी सपोर्ट करती है साइंस भी यही कहती है बट अब साइंस को भी चैलेंज देने वाले लोग आ चुके हैं वही 21st सेंचुरी का जमाना है हो जैसे हम बढ़ रहे हैं कई सार इनक्रेडिबल चीजें इनों लाइफ में हमको देखने को मिलेंगे तो यह स्टेफनी टेलर ने सोचा कि हम क्यों ना कुछ क्रियेटिव करें जिसके वे में जिसमें बिना किसी रिलेशन्सिप में जाय हुए हम बच्छे को पैदा करें इसके कई सारे ऑप्शन हैं हमारे प सकते हैं और बच्छा पैदा कर सकते हैं कई सारे फोड नरुप करते हैं ठीक है बाद वह लीगल है इंडिया में ही लीगल है वर्डवाइन भी लीगल है स्रोगेसी नॉर्बमल टर्म हो गया है ए इस मैलाने तो इसे भी हटके एक काम किया उसने क्या कि एक एप चल रहा है जस्ट ए पेवी एप वहाँ से आप इस्पराम खरीज रखते हो तो इसने जस्ट एबेबी आप पे जा के कही सारे प्रफाइल सेर्ज किये वहाँ और लोगों के प्रफाइल पड़े हुआ हैं पार्टिकली उसको इंसाइट करने के लिए तो किट उसने खरीदी इवे से राइट इवे एक प्लेटफॉर्म में आप जानते होंगे वह सारी चीज आप इवे से खरीदता हैं जब भी कोई चीज बाहर से मंगानी है तो इवे प्लेट फॉर्म है जिससे हम खरीदते हैं तो उसको फॉलो करके उसने उस स्पर्म का इंसेमिनेशन किया और लगली इन फॉस्ट अटेम्ट में प्रेगनेंट हो गई और लास्ट ये अक्टूबर को उसने फॉस्ट इवेबी इस बेबी गर्ल को जरम दिया October 2020 को तो ये कानी है ये pandemic की time की lockdown की time पे उसने ये creative चीज करके दिखाई और उसके बाद उसने इंट्रिव्यू दिया डेली जो मैंने अभी बुला डेली star news agency को उस lady ने claim किया है this is the first e-baby delivered successfully elena so elena is the name of that baby girl who was delivered by that stephanie teller in UK so elena is the first e-baby girl right वो हो चुकी है और जल्दी ये गिनीज कुक में आने वाली है तो it's one of the most important question for completed examinations also which people who are preparing for complete examination तो first e-baby world में आ चुका है तो उसने क्या किया इस पम खरीदा online right insemination kit भी online ली और खुद से ही ये कर लिया अब fertility center में वो क्योंने की question ये भी होता है कि testy baby भी है ऐसे ही technology से होता है तो fertility center वो इस लिए ने कहीं कि इसके पास में उसकी जो fees थी वो afford नहीं कर सकती थी तो उसने creative way निकाला और उसने online ही सारे चीज़े की तो ये सारा digital thing हो गया तो digital baby कहलो और चाहिए इसको e-baby कहलो तो इस तरह से इनो इस मेला ने कहाइनामा करके दिखा दिया अब भाई इसको follow भी हो सारे लोग करेंगे obviously follow करेंगे तो this is a safer way right safer way so this is the first e-baby which has come in the world so it's a great news right is a miracle for the medical field also right medical field हमेशा कुछ न कुछ नया करता है कुछ नया innovation करता है यह मेला ने कुछ नया innovative तरीका medical field को भी दिखा दिया medical field उसको यह नो test कर सकता है तो यह था news about e-baby I hope आपको यह समझ माया होगा अगर आप कुछ feedback देना चाहते हैं please do write in the comment section मिलता हूँ अगले वीडियों में एक नई update के साथ तब तक के लिए नमस्कार जै भारत बंदे मात्रम कर दो